अग्णी सुत्राणों ना मुंबाई ब्लास्ट केस मां मोटी सफ़ता गुजरात एटी एसे वांटेड आरूपी ने पकड़ा आशे अमदबाद थी चार वांटेड आरूपी पकड़ाया शे विस्पोर्ट बाद विदेश भागवा मां थाया हता सफ़ड बोगस युसुफ भटाका, शोएब बाबा, सेयद कूरेशी नामना आरूपी ओ पकड़ायला चारे आरूपी ओ दाउद ना सागरीतों चे अंडर वल्ड डॉन दाउद ना सागरीतों गिरफ्त मां आविया शे तो दाउद ना नजीगना चे तमाम आरूपी ओ जे हवे गिरफ्त मां आवि गया चे मुंबाई ब्लास्ट केस ना वन्टेट चार आरूपी पकड़ाई गया चे तो दाउद साथे तैनों सिधों जनातों चे सिधा संबंधों चे गुजरात एटीएस ने मुटी सफ़ता हाथ लागी चे दाउद ना नजीगना चे आचारे आरूपी जे मुन पकड़ी लिवा मां आविया चे मुंबई ब्लास्ट केस्ट माव वन्टेट हता आचारे आरूपी तो दाउद ना सागरी तो हवे गिरफ मा आवी गया चे अन्डर बाल डॉन दाउद पाकिस्तान गया और पाकिस्तान में ट्रेनिंग दिया हुआ था कि विस्पोर्ट पदार्तों यूस करने के लिए पाकिस्तान में ट्रेनिंग दिया था उसमें इन्होंने भाग लिया था पास्पोर्ट फेक है और फ्रडुलेंट तरीके से फोर्च डपुमेंट का अधार पे बनाए गया पास्पोर्ट है उस अधार पे इनको पिकप किया गया उनको इन्विस्टिकेशन और डिटेल इंट्रोगेस्ण उनका शुरू किया गया गया लीटेल इंट्रोगेस्ट करने के बाद बाद पाद चदा कि ये चार लोग वैसे लोग हैं जो बॉम ब्लास्ट के केस में मुंबई बॉम ब्लास्ट केस में आरूपी हैं इनके उपर रेट कॉर्ण नोटिस भी इशू किया गया है और इनके प्रोक्लेम्ड ऑफेंडर के रूप में इसको सीबी आई की कोड ने इनको प्रोक्लेम्ड ऑफेंडर किया गय अने रतलाम मा बॉम ब्लास्ट अंगे ट्रेनिंग लिथी हती RDX मंगावी राजस्तान मा ब्लास्ट करवानू प्लान हतो अगाउ राजस्तान पूली से पांच आरूपियों नी धर पकड़ करी हती जैपूर मा पकड़ाएला बार किलो RDX केस मा हती आता पास अने राजस्तान मा ब्लास्ट ना शड़ियंत्र मा गुजरात ATS ने सफर्था मड़ीच करा अना कमल राठोर कपिल राठोर ए बन्ने ना जे मडर केस मा पन फण्यों पकड़ावेलाचे प्रेंट ली पण फण्यों काम करता आता अगाउ पन्ये ये रित्नों वालेंट अक्तिविटी करी चुकेल चे हाल मा एक्स्पलोसिव आइटम साथ पकड़ावेला पढ़गा नो जे आरोपी गुजरात ETS द्वारा पकड़ावेल एमा ए साकीब नाचन करीने जे मुंबई ना ब्लास्ट नो आरोपी हतो पहला एनो डिस्टेंट रिलेटिव पन थाएचे ए पने नी तपास मा जानवा मले है बोठात ही खबर ची घठणा मंदिन सत्ताधारी देवपक्ष्ना अंत्रिक विवाद ने देवपक्ष्ना विपुल भagtत सामे मार पर्याद नी फरियां चो धिए पकलोसिषekt ना प्रयात बहांधी ना परियाद नो पाढ़एचे मारमारी अंने मारमारी अंगे गोपिनात मंदिर चे आद मैंने आपी चे प्रतिक्रिया गठ्रा मंदिर मां मारमारी नी वाद थी दुख था हूँश मारमारी नी अंगे नी अंगे नी परियाद लाकल थाई यंगे नी माहिती माटे अपने जनाओ चो आ समाचार मडता वो दुख थाईचा उनाता हूँ जोई धर्मसंत्ता मा ने अखिकत तो पुरी एजिमन खबर नती बूरी गड़ा जाओ अधला कबर पड़से पर करेकर जे मौंगेरा लिम्बु माटे जिवलेंड हूमलो सुरत ना अमरोली ना मधुवन शाक मार्केट मा बनाव बने हो छे दलाल ना पुत्र अने शुटक वैपारी वच्चे थाई चरग चक लिम्बु नाम हाव मुद्दे बोला जाली हिंसक बनी छे लारी चालक अने तैना सागर तो ये करे होतो हूमलो दलाल ना पुत्र पर छारी थी घात की हूमलो कराया हूश हत्याना प्रयास ना गुणा मापन त्रॉन लोको नी धर पकड करवा मावीश साबर कांठा मा एक करोड नी चोरी नो केस उखिला है उशे फर्यादी ना कुटुम्बी जनो ए जकरी हती चोरी अने पिता पुत्रे जवालरस ने त्या चोरी करी सोना चौंदी ना दागी ना साथे ज रोकर नी चोरी करी हती कटर थी ग्रील कापी मकान मा घुसी अने तसकरी करी हती जवालरस ना बाजुना मकान मा घुसी तसकरी करी हती सुना चांदी ना अने रोकर नी चोरी करवा मा आवी हती बाजरस ना घरे आ चोरी कर आई हती अने घर माजी पी-ओ-पी हतू तैनी अन्दर आ छुपावा मा आवे हता जो एक करोड नी चोरी नो आ केस आखरे उकेलाई करो श गुजरात मा जून ना बीजा सप्तामा चोमासु दस्तक आपिश्रकेश राज्यमा प्री मौनसून एक्टिबिटी मेना अंत सुधी मा भाईश्रकेश दक्षिन गुजरात मा वीस न एक्विस्तारीके बादर चायू वातावरन रह्मानूपन अनुमांच जून ना बीजा सप्तामा वर्सादनों आगमन थे शकेशे प्री मौनसून एक्टिबिटी पन दक्षिन गुजरात मा बादर चायू वातावरन रह्मान रह्मा प्री सने एक्विस्तारीके जून ना बीजा सप्तामा चौबासू दस्तक आपी शकेशे लेक ही शकाई के समयसर चौबासू आवी शकेशे प्री मौनसून एक्टिबिटीज एन तैन पित्तैना पहलाज शरू थाई जशे डिके वीस न एक्विस्तारीके दक्षिन गुजरात मा बादर चायू वाताव पिलाल अंडवन निकवर और पार्ट ऑफ बेय बेंगल वो चुका है सुला तारीक को जैसे कि उसका नर्माल डेटे वाइस में लिकिन फांजिन पाहले हो चुका है मंसून उनसे लेकिन के लाने के लिए टाइम लगेगा के ला का भी फरकास्ट किया गया है को लामें उनसे के लिए दिया गया है तो आराउंड 27 में तक के लाने का संबावना है लेकिन उसमें मॉडेल एरा रहेगा प्लास माइनस फोर देज गुज्रात का जिसे नर्माल डेट है हमारा अम्दाबाद तक आराउंड 20 जून नर्माल डेट है अभी पहले अंसे होने का बाद के लाने तो फ्रोग्रेस देखा जाएगा राजी माकार जाड़ गर्मी रेश्री यथावत आगामी बैदिवस बाद हीट वेव मी आगाहिशा आगामी अर्तारीस का लाक मा गांधिनेगर अम्दबाद सुरेंद्रनेगर कच्छ मा हीट वेव रेश्र अम्दबाद मा उगनी सन के हिट वेव नी आगाही करवा मावी सोयर नीस बीस तारीको हीट वेव हो सकता है टेमपरेचर 44-45 डिग्री सलिचिस होने का संभाबना है और गांधिनगर में भी और बारीस अब भी होने का संभाबना नहीं है लिकिन डेफोर डेफाइब में साउध गुजरात रिजिन मे जामनगर मनपानू फुड विभाग एक्शन मा चुए फुड विभाग नी टीमे शेडी ना रस ना चीचोडा पर चेकिंग करियो हतु अने उनाडा ना आकराताम मा लोगो ठंडा पीना शेडी नो रस ही ठंडा पीना उप्योग मा लेता होय चाना वसमय लोगोंने गुण अने उनाडा यूगत ने आरुग्य प्रद ठंडा पीना तेमा जो शेडी नो रस मड़ी रहे तेमाटे मनपानी टीम होय अलगलग जग्याए चेकिंग हाथ थर्यो हतु जेनले शेडी ना रस नो विचान करता वैपारियों मा फफडार चा अने बात करिश्णू खार्दिक पठेली नराज हार्दिक पठेल पर कॉंग्रिस नी प्रतिक रिया प्रदिश कॉंग्रिस प्रवक्ता मनिश दोशी नो निवेदन चुए के पाटीना अंत्रीक मार्खामा हार्दिक के संबात करवो जोई हार्दिक ना निवेदन थी कारेकरो दुखी थाया चे पक्ष बहार निवेदन आपथी पक्ष नुकसान थे रहो चे पक्ष कश्रू जन थी आपियो तेवा हार्दिक ना निवेदन पर बोल्या चे मनिश दोशी कॉंग्रिस पक्षना कारणे व्यक्ती मोटो थायो चे पक्षे तेमने नानी उम्मर मा मोटो पद आपियो चे पक्षे मोटी जवाबदारी आपिया ने तिया अंगे काम करवू जोई है हार्दिक भाजप मा जोड़ावानी अकड़ो पर बुलिया चे दोशी हार्दिक होंशियार अने तक निपार्खी शकेश तो भुद्कार मा किटला के गया सीती सव जाने चे भाजप मा जवू के नई ते व्यक्तिकत निणे होई शकेश अनेक पी जव घकता होई चता यवी आगामी जीजो चे ते ने सूपेर निभावी ने आगामी द्यूसो घकतो ते मजब дता हो हुए कि बाज़पानी सरकार सामें लड़ू छे, बाज़पाना भ्रष्ट सासंती गुजरातनी जन्ता ने नियाय अपा हो छे, तेमने निश्चित पने मरेली जवाबदारी ने संपूर पने नियाय आपी ने अगर वधू जो यहू मरू ब्रमानिक पने मानू छे. पक्स ने मजबूत करवा माते ने इमनी कोई पर वात होए तो खुला मने अमेजा कॉंग्रस नुन लेतुत्वत तमाम बाबते काले करवती मानी ने तमामनी बाद सामबद हो छे. आधिक बाई पक्सना मारखामा जवाबदारी दरावता होवा चता तेमने जे प्रकार नी बाद करे तेना थी कॉंग्रस पक्सना काले करवनमा पर मोटा पाय अदूप थेुँचे. आधिक बाई इमने मरणी जवाबदारी ना अधारे पक्सनी आंत्रिक व्यवस्ता माज बाद करवा थी पक्सने फाइदो थवान बिले नुपसान वदू थत्व होई छे इमनी वारमवा नी आप्रकार नी बाबत जे बाद उपते हो जवाबदारी जम्वाजे तेमाटे व नहुर नहुर लागे नवी नवी वात लागे मन पक्स जाले तमने गणू महत्वाबतार जोड़ाता हो जे त्यारे तेमनी सू स्थिती दाई आपने खुर्वा मंत्रिश्रियों ने जोया छे ये वह उस्यार छे युवारन छे अनु वेव मानूं के इमने ये सम्वाज वा मजमूर बहिना छे अने हाल तेवो कितली व्यथा ने कथा साथे तिवा अत्यार स्थिती दो अनुभव करी लिया छे तिवा संजो मां ये वास्तरिक परिस्थिती दो आक्रंद स्वयम मुल्यारकन करी सक्षे कांके यह उस्यार व्यक्ती छे अने हवे ने जिरकर इश्णू टॉप त्री हेडलाइन्स पर पक्षना कारे करो थाया नाराज कॉंग्रेस नुने विदन कहिं के पक्षना अंत्रीक मार्खा मां हार्दी के करवो जो ये समवार बुलेटीन मागरवधी शू नानक रबरीक बाद कोड़ी समाज मां विवाद मामले बावर यानो खुला सोचे क्या समगर मामले कौट मामलो चे अने मुद्दत आवे एटले केस पाचो खेंची शू तो अजीत भाई गमेते बोले तेनों कोई मतलब ना थी अजीत भाई ने कौण चड़ावे चोए तेमारो विश्रे ना थी कौण ची अने अजीत पटिल बच्चे खट्राद चे अजीत पटिले कौण ची पर करया हता प्रहार कौण ची बावट गयाए करे ओचे मोट खुलासो अने अखुलासो चे के कौट केस चे मुद्दत आवे एटले जे थावानू हर्षे ते थाश्चे कौण ची बावट चे मुद्दत आवे एटले केस पासो खट्राद चानू अने अवता दिवस्रा अजीत पाई चे मुद्दत आवे जे शाथे मले फरीवकात चूटने करवानी अने जरे सिलेक्शन था इलेक्शन था येकाद मेनमाईनो केस ख्रिप्टाई लोगाए लोग अजितना के मारों बर्थमने टार्गेट करेवल इसे को ये निपाथ शल इमाँ वाद निच पड़ू परणी आहकी सामाजीक वात से घर्नों ममलो घर्मा एवात पूरी थेगे भावनगर ने वलबिपूर पालिका मा भड़को था हो छे भाजपना पांच जुनगर सेवकोई शेर्मेंट पदे थी राजीना मा प्या पालिका मा चाली रहो छे घणा समय थी विवाद प्रमुख ओ प्रमुख थी केटला कर सभियो नाराज होमा निक पनिचर चा छे पालिक भाजपना प्रमुख थी राजपना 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 प प्रादान मंत्री से नर्यन मोझिसाः राजकोट पासे आरकोट ना होस्पिटल ना लोकारपन मांटे आवी रहाच अने सौभाई चेके जारे प्रादान मंत्री पोजी सहाः आवा ना होई त्यारे एनी तैयारी पॉर्णो पुश्य सुपे करमा आउती होई चे संख्यानी अगाव अपने अल्ट कोईन विशे चरचा करीशे आज जे अपने अल्ट कोईन सीजन ना संबधित पासा विशे वाद करेशो ओल्ट कोई सीजन ए पीरियट शे जरी नॉन बिटकोईन क्रिप्टो करन्सी जेने अल्ट कोईन्स क्यवाई छे ते बिटकोईन करता वधू सारों पफ़ॉर्म करेशे जेम तमें जानों छो बिटकोई ने मार्केट कैप नानुसार विश्वनी सौथी मोटी क्रिप्टो करणसी शे औने समगर विश्व मात तनो वाईडली ट्रेड गरवा बावे शे ते क्रिप्टोकरंसी मार्केट मा अटला मोटा ट्रेडिंग वॉल्यूम ने कमांड आपे छे कि तिया वेल नोन मेट्रिक छे जिब बीटीसी ने नोन बीटीसी क्रिप्टोकरंसी साथे सर्खावे छे आ मैट्रिक जेने बिटकोईन डॉमिनेंस केवाई चे जिब बिटकोईन अने रेस्ट ओफ दे क्रिप्टो करंसीज ना मार्केट कैप नो गुणोत्तर द्रशावे चे एक समय मार्केट माँ बिटकोईन डॉमिनेंस सोट काहतू परों तु ओल्टकोईन नी पॉपुलारेटी बिटकोईन डॉमिनेंस ने असर करी चे तेथी जरे ओल्टकोईन नी मार्केट कैप बिटकोईन करता वधू सारी थवाल आगे चे तेरे ओल्टकोईन नी सीजन शरू अब बदलाता ट्रेंड ने करने बिटकोईन ने बतले औल्टकोईन नी मांग वधे शे अने आवी स्तिती मां जो अल्टकोईन नू मार्केट कैप वधवा लागे तो अल्टकोईन नी सीजन आवती होई शे तो आजना क्रिप्टो नी समधना एपिसोड मा फक्ता अटलूज फरी मारिश आपने क्रिप्टो ने लगती जानकारियों साथ है रजा आपशो नमस्कार आपने क्रिप्टो नूमा नर्तारिस का लगबाद ही ट्रेमिया काहिए आपने क्रिप्टो नमस्कार आपने क्रिप्टो नमस्कार अब्सकार बार रची बारे गारे रारे की वन योग्यादिक वारे बारे की वारे कीजारे वारे की वे एमेश्छाने आप बनदयाओं।